Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो session में हम 29 जनवरी तक के सभी इंपॉर्टेंट current affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही आपको बता दें, current affairs funda ने अपनी ईयर बुक लॉन्च कर दी है, जिसमें 1 जनवरी से लेकर 31 दिसंबर 2023 तक के सभी current affairs MCQs आपको एक ही जगह पर मिल जाते हैं, वो भी डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन के साथ। सभी current affairs कैटेगरी वाइज आपको इसमें मिल जाएंगे और वन स्टॉप सोल्यूशन है आपके हर एग्जाम के लिए, जहां पर भी current affairs पूछे जाते हैं, चाहे वो SSC हो, Railway हो, बैंकिंग हो या फिर स्टेट पीसीएस हो। तो वन फोर्टी नाइन रुपीज़ में ये मैगजीन है और इसमें टेन परसेंट और आपको ऑफ मिल रहा है। ठीक है, रिपब्लिक डे ऑफर चल रहा है और जल्दी ऑफर फिर क्लोज हो जाएगा, तो आप ले सकते हैं इस मैगजीन को, बाय कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ भी आपको पढ़ने की नीड नहीं होगी और इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। साथ ही आपको बता दें, यदि आप हमारा वन ईयर मेंबरशिप कोर्स चाहते हैं तो उस पर भी टेन परसेंट ऑफ चल रहा है, आप इसे बाय कर सकते हैं, जिसमें आपको डेली, वीकली और मंथली current affairs PDFs provide कराते हैं। साथ ही हर महीने की बैंकिंग अवेयरनेस पीडीएफ्स भी आपको प्रोवाइड कराई जाती हैं और जो पिछली पीडीएफ्स हैं वो भी सब प्रोवाइड कराई जाती हैं, एक साल की वैलिडिटी इसमें रहती है। इसका भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। सबसे पहले आज का क्वेश्चन देख लेते हैं, इसका आंसर आपको अभी कमेंट बॉक्स में करना है। In which year the Jal Jeevan Mission was launched? Jal Jeevan Mission किस वर्ष शुरू किया गया था? ऑप्शंस हैं 2017, 2019, 2015 या फिर 2022। जल्दी से आंसर कर दीजिए, फिर हम आगे बढ़ेंगे। इसी तरह क्वेश्चंस यदि आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो मैं टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन करें। Current affairs funda नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है। Who was the chief guest of the 75th Republic Day celebrations in India? Bharat के 75वें गणतंत्र दिवस समारोह में मुख्य अतिथि कौन थे? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है इमानुएल मैक्रोन। आपको जाना चाहिए, भारत ने 26 जनवरी 2024 को अपना 75वां रिपब्लिक डे मनाया है और नेशनल लेवल पर जो इसका सेलिब्रेशन होता है वो कर्तव्य पथ न्यू दिल्ली में हुआ है। चीफ गेस्ट रहे इस बार फ्रेंच प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रोन। आपको जाना चाहिए कि जनवरी 26 1950 को भारत का जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो अडॉप्ट किया गया था भारत द्वारा। अच्छा, इस बार जो रिपब्लिक डे है इसका थीम रहा विकसित भारत एंड भारत लोकतंत्र की मातृका, यानी कि developed India and Bharat the mother of democracy.
पहली बार all women tri services contingent ने यहाँ पर मार्च डाउन किया है कर्तव्य पथ पर रिपब्लिक डे सेलिब्रेशंस के दौरान। साथ ही आपको जाना चाहिए पिचानवे मेंबर वाला और तैंतीस मेंबर बैंड वाला फ्रांस का भी दल कर्तव्य पथ पर यहाँ पर मार्च डाउन इन्होंने किया है और इनका दल का नाम रहा फ्रेंच फॉरेन लीजन। तो इसमें सिक्स इंडियंस भी रहे। आपको बता दें पहली बार जब किसी फॉरेन कंट्री के किसी दल ने या कंटिजेंट ने मार्च डाउन किया था रिपब्लिक डे परेड में तो वो फ्रांस ही था 2016 में। अगर हम बात करें अपने फर्स्ट रिपब्लिक डे परेड की जो कि 1950 में हुई थी, ये इरविन एम्पी थिएटर में हुई थी जो कि पुराना किला के अपोजिट में है और इसे अब मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम के नाम से भी जाना जाता है। तब हमारे प्रेसिडेंट डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे और चीफ गेस्ट, पहले चीफ गेस्ट अगर आपसे पूछे जाए हमारी पहली परेड पर, ये इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट सुकर्णो थे। Turkey's parliament has ratified which country's NATO membership? तुर्की की संसद ने किस देश की नाटो सदस्यता को मंजूरी दी है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन सी है स्वीडन। देखिए टर्की की जो पार्लियामेंट है उन्होंने स्वीडन की नाटो मेंबरशिप के लिए जो है उन्होंने अप्लाई किया था तो उसको मंजूरी दे दी है। ठीक है, तो अब एक कदम और क्लोज आ गया है स्वीडन नाटो की मेंबरशिप प्राप्त करने के लिए। अब केवल हंगरी ऐसा देश बचता है जिसने अभी तक स्वीडन की जो रिक्वेस्ट है उसको रेटिफाई नहीं किया है। आपको बता दें स्वीडन और फिनलैंड ने फिनलैंड ने अप्लाई किया था कि हम नेटो को ज्वाइन करना चाहते हैं। 2022 में यूक्रेन में जिस तरह से रशिया ने मिलिट्री कैंपेन किया उसको देखते हुए नेटो में ये होता है कि कोई मेंबर यदि कोई यदि मेंबर बनना चाहता है कोई कंट्री, तो नेटो में जितने भी मेंबर्स हैं उन सबको रेटिफाई करना पड़ता है। तो अब केवल टर्की और हंगरी बचे हैं स्वीडन की मेंबरशिप के लिए, तो टर्की ने अब कर दिया है, अब केवल हंगरी बचा है। और फिनलैंड पिछले साल ही अप्रैल में नेटो को ज्वाइन कर सक कर चुका है थर्टी फर्स्ट मेंबर के रूप में। Who was Rohan Bopanna's men's doubles partner in the Australian Open final? Australian Open final में रोहन बोपन्ना के पुरुष युगल जोड़ीदार कौन थे? सही आंसर ऑप्शन बी है मैथ्यू एब्डन। देखिए बात हो रही है ऑस्ट्रेलियन ओपन की और इसमें भी जो मेंस डबल्स इवेंट हुआ है उसमें, तो अगर हम मेंस डबल्स फाइनल की बात करें ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 में, तो भारत की जो रोहन बोपन्ना है इन्होंने अपना पहला ग्रैंड स्लैम टाइटल जीत लिया है मेंस डबल्स में। 43 की एज में ये ओल्डेस्ट पर्सन बन गए हैं जिन्होंने ये मेंस डबल्स टाइटल जीता है, ग्रैंड स्लैम टाइटल जीता है। और इनके पार्टनर रहे मैथ्यू एबडन, ऑस्ट्रेलिया के हैं ये। इन्होंने इटली के Simone Bolelli and Andrea Vavassori को हराया है। वुमेन्स डबल्स की अगर हम बात करें तो ये शिव सू वी जो कि चाइनीज ताइपी की हैं और एलिस मेर्टेंस जो कि बेल्जियम की है, इन्होंने जीता। Mix doubles Hsu Su Wei Chinese Taipei और जैन जेलेंस्की पोलैंड, इन्होंने जीता है। आपको बता दें 2024 ऑस्ट्रेलियन ओपन ये साल का पहला ग्रैंड स्लैम इवेंट होता है और ये 112वां एडिशन रहा है ऑस्ट्रेलियन ओपन का, छप्पनवा ओपन एरा में।
बाकी आपको जानना चाहिए जो ये बोपन्ना है, इन्होंने इन्होंने जो अपना इससे पहले ग्रैंड स्लैम टाइटल जीता था 2017 में जीता था फ्रेंच ओपन, वो मिक्स डबल्स में जीता था, इसलिए मैंने यहाँ पर लिखा है कि फर्स्ट ग्रैंड स्लैम टाइटल इनका मेंस डबल्स में, ठीक है। इससे पहले मिक्स डबल्स में जीत चुके हैं 2017 में, तब इनके पार्टनर कनाडा की गैब्रिला डेब्रोस्की थी। बोपन्ना केवल तीसरे इंडियन बने हैं जिन्होंने men's doubles grand slam grand slam title जीता है। इससे पहले लिएंडर पेस एंड महेश भूपति जीत चुके हैं, है ना। और अगर महिलाओं की बात करें भारतीय में तो सानिया मिर्जा ने जीता है women's title, grand slam title. Which country won 2024 women's FIH hockey fives world cup? 2024 महिला FIH hockey fives विश्व कप किस देश ने जीता? सही आंसर ऑप्शन डी है नीदरलैंड्स। आपको जाना चाहिए 2024 हॉकी फाइव्स वर्ल्ड कप ये क्वाड्रेनियल वर्ल्ड चैंपियनशिप जो है होती है women's national hockey fives teams की, इसे FIH द्वारा ऑर्गेनाइज किया जाता है और ये फर्स्ट एडिशन रहा है। 24 से 27 जनवरी के बीच मस्कट ओमान में हुआ। नीदरलैंड ने फाइनल में इंडिया को हराकर अपना पहला गोल्ड मेडल जीता है। पोलैंड तीसरे नंबर पर रहा है। When is the international customs day celebrated? अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस कब मनाया जाता है? सही आंसर ऑप्शन बी है जनवरी 26। देखिए इंटरनेशनल कस्टम्स डे ये ऑल ओवर द वर्ल्ड 26 जनवरी को मनाया जाता है और जो एजेंसी है नोडल एजेंसी वो Belgium based world customs organisation है इस डे के लिए। हालांकि भारत में ही अगले दिन मनाया जाता है 27 जनवरी को, क्योंकि 26 जनवरी को रिपब्लिक डे होता है। थीम रहा 2024 में इसका customs engaging traditional and new partners with purpose. आपको बता दें जो WC है इसमें 180 मेंबर कंट्रीज हैं। What is the theme for national tourism day in 2024? 2024 में राष्ट्रीय पर्यटन दिवस की थीम क्या है? सही आंसर ऑप्शन डी है सस्टेनेबल जर्नीज टाइमलेस मेमोरीज। देखिए नेशनल टूरिज्म डे 25 जनवरी को मनाया जाता है भारत में। साल 1948 में इंडियन गवर्नमेंट द्वारा इसे शुरू किया गया था और आपको बता दें 2024 में इसका थीम रहा है sustainable journeys timeless memories. Which bank recently became the first in India to achieve the milestone of 20 million credit cards in force? हाल ही में कौन सा बैंक 20 मिलियन क्रेडिट कार्ड जारी करने वाला भारत का पहला बैंक बन गया है? सही आंसर ऑप्शन डी है HDFC bank. देखिए HDFC bank जो कि इंडिया का लार्जेस्ट प्राइवेट सेक्टर बैंक है, ये फर्स्ट बैंक बन गया है या लेंडर बन गया है हमारे देश में जिसने 20 मिलियन क्रेडिट कार्ड्स जो है इशू किए हैं। ये लार्जेस्ट कार्ड इशू है हमारे देश में। और जो है आपको बता दें फिर SBI card आता है, इसके बाद ICICI bank आता है और एक्सिस बैंक आता है। यदि हम number of credit cards issued की बात करें, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं।
After Apple, which company has now reached a valuation of over 3 trillion US dollar? Apple के बाद अब कौन सी कंपनी 3 ट्रिलियन यूएस डॉलर से अधिक के वैल्यूएशन पर पहुंच गई है? सही आंसर ऑप्शन डी है माइक्रोसॉफ्ट। देखिए सॉफ्टवेयर जायंट माइक्रोसॉफ्ट, इसने हाल ही में 3 ट्रिलियन यूएस डॉलर की जो वैल्यूएशन है उसको प्राप्त की और एप्पल के बाद दूसरी कंपनी बन गई है जिसने माइलस्टोन प्राप्त किया है। एप्पल ने जून लास्ट ईयर में थ्री ट्रिलियन यूएस डॉलर की वैल्यूएशन प्राप्त की थी। आपको बता दें इस बार जो है जनवरी में ही, इस साल जनवरी शुरुआत से ही माइक्रोसॉफ्ट और एप्पल के बीच में जो है वर्ल्ड की मोस्ट वैल्यूएबल कंपनी के लिए काफ़ी जो है कंपटीशन चल रहा है। हाल ही में अभी माइक्रोसॉफ्ट ने ब्रीफली जो है एप्पल को पीछे भी छोड़ दिया था वैल्यूएशन के मामले में। The Union Cabinet has recently approved the MOU with which country for cooperation in the information technology sector? केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाल ही में सूचना प्रौद्योगिकी क्षेत्र में सहयोग के लिए किस देश के साथ समझौता ज्ञापन को मंजूरी दी है? सही आंसर ऑप्शन ए है ओमान। देखिए यूनियन कैबिनेट ने एक एमओयू को अप्रूव कर दिया है जो कि इंडिया एंड ओमान के बीच में है। इसमें इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के फील्ड में कोऑपरेशन करेंगे। तीन साल के पीरियड के लिए ये एमओयू साइन किया गया है। बाकी आपको बता दें भारत और डोमिनिकन रिपब्लिक के बीच protocol for establishment of joint economic and trade committee, इसके लिए जो एमओयू साइन किया गया था उसे भी यूनियन कैबिनेट ने अप्रूव कर दिया है। वहीं union cabinet approve the scheme for promotion of coal lignite gasification projects of government PSUs and private sector with an outlay of rupees 8,500 crore towards incentive for goal coal gasification projects under three categories. How many fast patrol vessels will be acquired by the Indian Coast Guard under the contract signed by Ministry of Defence and Mazagon Dock Ship Builders Limited? रक्षा मंत्रालय और मझगांव डॉक शिप बिल्डर्स लिमिटेड द्वारा हस्ताक्षरित अनुबंध के तहत भारतीय तटरक्षक द्वारा कितने फास्ट पेट्रोल वेसल्स का अधिग्रहण किया जाएगा? सही आंसर ऑप्शन सी है 14। देखिए मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है Mazagon Dock Ship Builders Limited Mumbai के साथ, जिसके तहत Ministry of Defence Indian Coast Guard के लिए 14 फास्ट पेट्रोल वेसल्स को एक्वायर करेगी और कॉन्ट्रैक्ट की वैल्यू रही एक हज़ार सत्तर दशमलव चार सात करोड़ रुपए। These multi-role fast patrol vessels will be indigenously designed, developed and manufactured by MDL under Buy Indian IDDM category and will be delivered in total 63 months. Where did the All India Secretaries Conference on Water Vision at 2047 Way Ahead take place? Water Vision at 2047 आगे की राह पर अखिल भारतीय सचिव सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? सही आंसर ऑप्शन डी है चेन्नई। देखिए All India Secretaries Conference on Water Vision at 2047 Way Ahead ये महाबलीपुरम चेन्नई तमिलनाडु में कंक्लूड हुआ है। देश में वाटर सिक्योरिटी को स्ट्रेंथ करना इसका ऑब्जेक्टिव रहा। आपको बता दें पाँच से छः जनवरी के बीच में 2023 की बात कर रहे हैं, भोपाल मध्य प्रदेश में first All India Annual State Ministers Conference on Waters हुई थी। तो वहाँ पर 22 रिकमेंडेशंस जो है आई थी, जो बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं वाटर से संबंधित, तो उनकी समीक्षा इस मीटिंग में की गई है।
In which city of UP Prime Minister Narendra Modi inaugurated and laid the foundation stone of development projects worth more than rupees 19,100 crore? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यूपी के किस शहर में उन्नीस हज़ार एक सौ करोड़ रुपए से अधिक की विकास परियोजना का उद्घाटन और शिलान्यास किया? सही आंसर ऑप्शन डी है बुलंदशहर। देखिए, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने हाल ही में 19,100 करोड़ रुपए से ज़्यादा की योजनाओं का उद्घाटन किया है, कुछ की आधारशिला रखी है बुलंदशहर उत्तर प्रदेश में। ये rail, road, oil and gas, urban development and housing से संबंधित रही है। पीएम मोदी ने एक सौ तिहत्तर kilometre long double line electrified section जो कि न्यू खुर्जा एंड न्यू रेवारी के बीच में है, इसे भी जो है राष्ट्र को समर्पित किया है। साथ ही इन्होंने इंडियन ऑयल का टूंडला गवारिया पाइपलाइन इसको भी इनोग्रेट किया है। साथ ही integrated industrial township at Greater Noida इसे भी राष्ट्र को समर्पित किया। How many Padma awards were approved for conferment in the year 2024? वर्ष 2024 में कितने पद्म पुरस्कार प्रदान करने की मंजूरी दी गई है? सही आंसर ऑप्शन सी है 132। देखिए, पद्म अवार्ड्स जो कि one of the highest civilian awards हैं हमारे देश के, तीन कैटेगरीज में दिए जाते हैं, पद्म विभूषण, पद्म भूषण एंड पद्मश्री। अलग अलग डिसिप्लिन्स फील्ड्स में दिए जाते हैं, जैसे art, social work, public affairs, science and engineering, trade and industry, medicine, literature and education, sports, civil services. Republic Day के मौके पर हर साल अनाउंस किए जाते हैं। ये अवार्ड्स प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया द्वारा दिए जाते हैं। मार्च अप्रैल के महीने में राष्ट्रपति भवन में जो है सेरेमनी होती है। 2024 के लिए प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने 132 पद्म अवार्ड्स दिए जाने को मंजूरी दे दी है। इसमें 5 पद्म विभूषण हैं, 17 पद्म भूषण हैं और 110 पद्मश्री अवार्ड्स हैं। तो ये आपके लिए महत्वपूर्ण है। एक तो 132 याद रखिएगा और उसमें भी 5 पद्म हैं, 17 पद्म भूषण हैं और 110 पद्मश्री हैं, 5 पद्म विभूषण हैं। 30 ऐसी महिलाओं को दिए गए हैं, 30 of the awardees are women, ठीक है। 8 persons foreigners, NRI, PIO, OCI category से हैं और 9 को दिया गया है मरणोपरांत, पोस्टुमस। मतलब इन्हीं में शामिल हैं ये सब ना, ये अलग अलग बता दिया है कितने इतने इतने लोगों को मिला 132 में ना, 30 जो है वुमेन है। अगर हम पद्म विभूषण की बात करें जो कि 5 लोगों को दिया गया है, तो पहली है मिस विजयंती माला बाली, आर्ट के फील्ड में दिया गया है तमिलनाडु से। श्री कोनिडेला चिरंजीवी आर्ट के फील्ड में आंध्र प्रदेश से। Shri M Venkaiah Naidu public affairs Andhra Pradesh. Shri Bindeshwar Pathak posthumous social work Bihar, category इनकी सोशल वर्क है और बिहार से आते हैं। मिस पद्म सुब्रमण्यम आर्ट तमिलनाडु, ठीक है। तो 5 तो आप ये याद रखिएगा। क्वेश्चन ऐसे बनता है कि इनमें से किसे आर्ट की कैटेगरी में पद्म विभूषण नहीं दिया गया है? ठीक है, तो ये चार, तो कोई से भी चार ऑप्शंस आ जाएंगे, पहला, दूसरा और जो पांचवा है ये तो आपके सही हो जाएंगे, और एक ऑप्शन और डाल देंगे इसमें एम वेंकैया नायडू, तो वो ऑप्शन जो है आपका रॉन्ग हो जाएगा। इस तरह से क्वेश्चन बन जाते हैं। ठीक है, अब बाकी के अवार्ड जो है काफ़ी सारे हैं, पद्मश्री और पद्म भूषण। ठीक है, तो उसके लिए आपको पीडीएफ मैं आपको शेयर कर दूंगा किन किन को मिला है, आप उन्हें एक दो बार गो थ्रू उनसे हो जाना, टेलीग्राम पर मैं डाल दूंगा पीडीएफ, क्योंकि यहाँ पर करूंगा तो काफ़ी लंबा हो जाएगा ये। साथ ही प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू ने गैलेंट्री अवार्ड्स भी अप्रूव किए हैं 80 आर्म फोर्सेस पर्सनल के लिए, जिनमें 12 पोस्टमस हैं, इनमें 6 कीर्ति चक्र हैं, 16 शौर्य चक्र हैं, 53 सेना मेडल्स हैं, 1 नौसेना मेडल गैलेंट्री है, 4 वायु सेना मेडल्स हैं। साथ ही 311 डिफेंस डेकोरेशन भी अप्रूव किए हैं आर्म फोर्सेस के लिए, और जो भी अदर पर्सनल हैं उन्हें भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये चीज़ें महत्वपूर्ण नहीं है, ठीक है, यहाँ तक आपका महत्वपूर्ण है। प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने साथ ही जीवन रक्षक, जीवन रक्षा पदक सीरीज ऑफ, ऑफ अवार्ड्स 2023 ये भी 31 पर्सन्स को दिया है, जिसमें सर्वोत्तम जीवन रक्षा पदक 3 को दिया गया, उत्तम, उत्तम जीवन रक्षा पदक 7 को दिया गया और जीवन रक्षा पदक 21 पर्सन को दिया गया। Total 1132 personnel of police, fire service, home guards and civil defence and correctional services, इन्हें गैलेंट्री एंड सर्विस मेडल्स दिए गए हैं। In partnership with which institute was the DAY NRLM's Sarathi app developed? DAY NRLM का सारथी ऐप किस संस्थान के साथ साझेदारी में विकसित किया गया? सही आंसर ऑप्शन सी है, द नज इंस्टीट्यूट। ये इसी तरह से लिखा जाता है ऑब्लिक लगा के ना। देखिए, secretary ministry of rural development Shailesh Kumar Singh, इन्होंने D A Y N R L M का जो सारथी ऐप है इसे लॉन्च किया है, जो कि मोस्ट वल्नरेबल सेक्शन है, उनके साथ जब स्किल डेवलपमेंट के लिए कार्य किया जाता है तो वहाँ पर ये ऐप काफ़ी मदद करेगी। ये जो सारथी ऐप है इसे द नज इंस्टीट्यूट के साथ पार्टनरशिप में जो है लॉन्च किया गया है और 6 स्टेट्स में इसको डिप्लॉय भी कर दिया गया है। अगर हम डी ए वाई की बात करें, दीनदयाल अंत्योदय योजना, इसका मतलब होता है ये जो पुअर हैं उनको स्किल ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाती है। इसके तहत इसने आजीविक को रिप्लेस किया था। साथ ही आपको जानना चाहिए स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना ये 1999 में लॉन्च की गई थी, फिर इसे रीनेम कर दिया गया national rural livelihood mission NRLM 2011 में, फिर इसे एनआरएलएम को दीनदयाल अंत्योदय योजना के साथ फिर मर्ज कर दिया गया। इस तरह से नाम बनता है D A Y N R L M। ये कई बार पूछी जाती है योजना ना, स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना कब लॉन्च की थी, बैंक में तो नहीं पूछी जाती पर बाकी जो एग्जाम होते हैं उनमें पूछ लेते हैं, तो 1999 याद रखिएगा।
Which categories of students are eligible for the PM Yashasvi scholarship scheme? PM Yashasvi छात्रवृत्ति योजना के लिए किस श्रेणी के छात्र पात्र हैं? सही आंसर ऑप्शन है OBCs, EBCs and DNT students. अब यहाँ पर ऑप्शंस में आपको वीमेन भी ऐड कर सकते थे वो, ठीक है, और एससी भी ऐड कर सकते थे एंड एसटी भी ऐड कर सकते थे। तो इस तरह से क्वेश्चन जो है थोड़ा घुमा फिरा दिया जाता है। तो बेस्ट जो पैटर्न है इस क्वेश्चन का वो मैंने आपके लिए लाया है। इस तरह से क्वेश्चन यहाँ से पूछते हैं। पीएम यशस्वी स्कॉलरशिप स्कीम महत्वपूर्ण है, क्यों चर्चा में रही है? देखिए, a total of rupees 32.44 crore for pre matric scholarship and rupees 387.27 crore for post matric scholarship to states and UTs. ये रिलीज कर दी गई है 2023 के लिए under PM young achievers scholarship award scheme, यानी कि PM Yashasvi. PM Yashasvi scheme launch की गई है ministry of social justice and empowerment के द्वारा। ये other backward classes OBCs, economically backward classes EBC and denotified nomadic tribes DNT students के लिए है, ठीक है। तो इसमें जो स्टूडेंट्स हैं उन्हें प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप मिलती है 9 से 10 क्लास तक के, और फिर पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप भी बनती है उनके अपनी हायर एजुकेशन के लिए। पांच सब स्कीम्स आती हैं इसमें, pre matric scholarship for OBC, EBC and DNT students, post matric scholarship for OBC, EBC and DNT students, top class school education for OBC, EBC and DNT students, top class college education for OBC, EBC and DNT students, and construction of hostel for OBC boys and girls. In which country did the Ministry of Tourism, Government of India participate in the Global Travel Exhibition Fitur? Bharat सरकार के पर्यटन मंत्रालय ने किस देश में वैश्विक यात्रा प्रदर्शनी फितूर में भाग लिया? सही आंसर ऑप्शन ए है स्पेन। देखिए, ministry of tourism government of India ने फितूर, जो कि one of the important global travel exhibition है, जो कि मैड्रिड स्पेन में आयोजित किया जा रहा है, इसमें पार्टिसिपेट किया। Fitur is the global meeting point for tourism professionals and the leading trade fair for inbound and outbound market in Latin America. Incredible India pavilion भी फितूर में इनोग्रेट किया गया है दिनेश के पटनायक द्वारा, जो कि एम्बेसडर इंडिया के स्पेन में। साथ ही आपको जानना चाहिए टूरिज्म डिपार्टमेंट कारगिल लद्दाख, इन्होंने एक एथनिक फूड फेस्टिवल आयोजित किया जिसका नाम रहा मामानी चिकटन में। Who is the ICC ODI Women's Cricketer of the Year? ICC one day महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर कौन बनी है? सही आंसर ऑप्शन डी है चमारी अट्टापट्टू। देखिए, श्रीलंकन स्टार चमारी अट्टापट्टू ये ICC women's ODI cricketer of the year for 2023 नामित की गई हैं। फुल लिस्ट देख लेते हैं आईसीसी 2023 अवार्ड्स की। ICC men's associate cricketer of the year 2023 Netherlands के बेस्ट लेडी बनी है। ICC women's associate cricketer of the year 2023 Quintor Abel Kenya की है। ICC men's T twenty cricketer of the year 2023 Surya Kumar Yadav बने हैं इंडिया के। ICC women's T twenty cricketer of the year 2023 Hayley Matthews West Indies. ICC men's emerging cricketer of the year 2023 Rachin Ravindra New Zealand.
ICC women's emerging cricketer of the year 2023 Phoebe Litchfield, Australia. ICC men's ODI cricketer of the year 2023 Virat Kohli बने हैं, चौथी बार ये प्राइज उन्होंने जीता है, ये याद रखिएगा। ICC men's test cricketer of the year 2023 Usman Khawaja, Australia. Rachael Heyhoe Flint trophy for ICC women's cricketer of the year 2023 Nat Sciver Brunt, Australia, England की, ये महत्वपूर्ण है। Sir Garfield Sobers trophy for ICC men's cricketer of the year Pat Cummins, Australia, ये भी महत्वपूर्ण है। तो पॉइंट नंबर आपका point number 3, point number 7, point number 9 and 10 ये महत्वपूर्ण रहेगा। ICC spirit of the cricket award 23 Zimbabwe team को मिला है, ठीक है। वेस्ट इंडीज के अकील हुसैन जो है काफ़ी टूट गए थे जब जिम्बाब्वे ने इनकी टीम को हराया, लास्ट विकेट थे ये, तब जिम्बाब्वे प्लेयर्स ने इनको कंसोल किया, ठीक है, इसलिए इन्हें spirit of the cricket award मिला है। ICC umpire of the year 2023 Richard Illingworth, England के, इन्हें दिया गया। प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के आंसर देखते हैं। Bade Bhajan Ramnami Mela is celebrated in which state? Chhattisgarh. Mount Merapi which erupted again in January is located in which island? Indonesia. Indonesia जो है आइलैंड कंट्री है, याद रखना। Who is the president of the 78th session of the United Nations General Assembly? Dennis Francis, Trinidad and Tobago के हैं ये, Trinidad and Tobago. Who has become second Indian man after Gopi Thonakal to win gold at Asian Marathon Championships? Man Singh. Who has been honored with the 2023 Kuvempu Rashtriya Puraskar for his significant contributions to Indian languages? Answer is Shirshendu Mukhopadhyay. और आप में से कई स्टूडेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर किया, इसी तरह से पार्टिसिपेट करते रहे। आज के असाइनमेंट क्वेश्चंस देखेंगे। Which agency launches a new channel Aradhana? India has what percent of digital transactions in the world? Which insurer introduced a health insurance solution Active One? During whose reign was the Gyan, uh, Gyanvapi Mosque in Varanasi supposed to have been built? When was the objective resolution, later the preamble of the Indian Constitution, unanimously adopted by the Constituent Committee? इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करने हैं। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य से बताइएगा। ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में पार्टिसिपेट करने की कोशिश किया कीजिए। साथ ही current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विज हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। Thank you guys.